असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स वेलकम टू लेक्शर नबर 8 इन एच्टीमल सीरिस। स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम अपने फॉर्म के लेक्शर को कम्प्लेट करेंगे। इन फिर्ष वेडियो में हमने इन फॉर्म के बारे में देखा। खॉम्स की कितनी इन फॉर्म ताइप्स आंसे प्छुड़ कंढेगे। और उन इून्स सबको हम वने डिटैल से डिसक्स किया था। दिखा सकता हूँ, यह देखें Students, first of all, आज हम देखेंगे buttons के बारे में के आपने देखा होगा कि forms के ओपर एक button होता है कि जिस button पर click करते हैं तो forms submit होता है या कोई भी और action पर form होता है तो first of all button को कैसे place करते हैं, हम वो देखते हैं button का tag use करेंगे गाए होगया, बटन के टाइब, टैग में उसकी हम यूज़ करेंगे, टाइब, यह बटन की टाइब कौन सी है, बटन हमारे पास 30 करा कि है, एक वो बटन है, जिनकी टाइब ही बटन है, वो कोई action पर फॉर्म नहीं करते हैं, धूसरे नम्र पर हमारे पास बटन है देते हैं, बटन जो भी हमारे पास कोई data हम get कर रहे होते हैं form के तुरू उनको submit करने के लिए use होते हैं और third हमारे पास होते है reset button कि अगर हम ने कोई data form से clear करना हो तो हम reset का button use करते हैं हम तीनों types को यहां पर देख लेते हैं button की first of all type of button यहां पर आप कोई भी name लिख सकते हैं कोई लिखना सकते हैं action हम इसका name ही लिखते हैं उनके type no action इस button ने जस्ट आपको यह button तो ब्रॉजर के ओपर show होगा लेकिन कोई भी action perform नहीं करेगा यह button clickable होगा लेकिन इस button से कोई action perform नहीं होगा second पर हम button की दूसरी type को देखते हैं इसी को मैं copy का लेता हूँ सेकिंड बटन की type है सब्मिट का बटन के हम जो भी form से value get करते हैं हम अपनी input fields में जो भी values लेते हैं उनको यह submit करवाने के लिए form एक जगा से दूसरी फाइल में ले जाने के लिए submit का button यूज होता है हम यहाँ पे लिखते हैं सब्मिट फाइल्स और यहाँ पे हम vr का tag यूज कर लेते हैं सेव करते हैं सुर्ण्स यह आप देख सकते हैं कि एक हमारे पास आ गया है no action button एक आ गया है submit files का button ठीक है यह submit files इसलिए मैंने लिखती है यहाँ पे क्यूंकि आपको पता रहेगा कि यह files को submit करने के लिए हमारे form को submit करने के लिए बटन यूज होता है इधर हम एक और vr का tag यूज कर लेते हैं वो थोड़ी से space create कर देगा तो यह आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पे इसमें दोनों buttons के दरम्यान space create कर दिए ठीक है तो अभी हम इन्ही को फिर नीचे copy कर लेते हैं अपना third button create करने के लिए और इसी बटन को मैं यहाँ से copy कर लेता हूं और इसकी type हम reset कर देते हैं कुँकि यह हमारे पास reset का button है यहाँ पी आजएगा reset reset का आपको clear पता होगा कि अगर हम कोई form fill कर लेते हैं अगर हमें लगता है कि यह form हमारा ठीक नहीं है हम इसमें changing करना चाहते हैं तो हम reset के button पे click करके तुमाम form को remove कर सकते हैं तो इसको check कर लेते हैं यह भी form हमारा button वहाँ पे आ चुका होगा यह देखें यह reset का button है यह हमारे पास यह submit file उसके लिए यह no action इसके यह button तो हमें दिखा रहा है अगर हमने कहीं show करना हो लेकिन इससे कोई action perform नहीं होगा अब इसके बाद हम हमारे form की need के मताबिक हम radio buttons को पढ़ते हैं कि radio buttons क्या होते हैं ठीक है आपने दिखा होगा कि हमारे पास जैसे के हमारे student portal पे क्योई इसी ranking है ठीक है हमारे पास multiples option होते हैं और उन में से हमने कोई एक option select करना होता है तो वो हमारे पास क्या होते है radio buttons होते हैं हम किसी एक पे click करते हैं multiples option में से कोई एक option ही हमारे पास select होता है तो हम अपने radio buttons को देखते हैं हम यहां पे एक label का tag हमने जो previous lecture में देखा था उपको मैं लिख लें लगा हूँ label और इसमें मैं लिखिक देता हूँ यहां पे radio buttons यह भी एक input की type है radio button भी इसका यह syntax ही है input type radio और इस पे हम लिख सकते हैं साथ male तो यहां पे हम इसको copy कर लेते हैं ctrl c ctrl v यहां पे में कर देते हैं female तो अभी आप देखिएगा result इसका कि हमारे पास radio button दो buttons आ चुकी होंगे यह देखें male पे click कर रहा हूँ male भी select हो रहा है female पे click कर रहा हूँ female भी select हो रहा है लेकिन होना यह चाहिए था कि अगर मैं दोनों में से किसी एक पे click करता तो एक ही select होता ठीक है अगर इस पे click करता male पे to male select हो जाता female पे click करता तो female select हो जाता और male unselect हो जाता तो लेकिन यहां पे दोनों select हो रहे हैं, इस street को कैसे handle करते हैं, हमारे पास एक attribute होता है, जो यहां पर use होगा, name के लिए, name बहुत important role करता है, अपना play form में, जब हम bootstrap, CSS के थूरू forms को करेंगे, तो इनकी सारी attributes हम completely discuss करेंगे, और इनको styling के थूरू हम इन पर काम करेंगे, name के attribute जब हम use करते हैं, तो यहां पर name को जो value हमने assign करनी है, वो same name assign करना है, like मैं यहां पर इसको कह देता हूँ, x, और जो हमारे पास दूसरा option होगा, female का, इसमें भी मैं attribute लेस करते हूँ, name is equal to x, यह both name हमने same रखना है, इनकी value same होनी चाहिए, जब इनकी value same होगी, तो आप result check किए, मैं male पर select कर रहा हूँ, male select हो रहा है, female पर select हो रहा हूँ, तो male unselect हो रहा है, और female select हो रहा है, तो यही sequence आपकी चलेगी, या हम जितने मर्दी बटन एक question के against लगा सकते हैं, ठीक है, तो यह था radio buttons का concept, और इसके साथ ही हम देख लेते हैं, अपनी check boxes को, यह check boxes क्या होती है, यहाँ पर headings लगा ले, heading लगा लेते हैं, edge tree, edge tree, check, book tree, तो guys हम start करते हैं, अपना check box को, यह input type, यह भी input का ही type है, input type, check box, यह check box हम उसके use करते हैं, कि जब हमने multiple चीजें select करनी हो, radio button को इसलिए use करते हैं, कि जब हमने multiple values में से कोई एक value को select करना हो, तो हम radio button को use करते हैं, और check box को हम उसके use करते हैं, जब हमने multiple values को select करना हो, मैं यहां पर लिखता हूँ पाकिस्तान और इसी को कोपी कर लेता हूँ यहां पर आजाएगा इंडिया यहां कहारेगा अमेरिका यहां पर मैं लेबल लगा लेता है लेबल का टेग लेबल का टेग लगा रहे हैं इसमें हम लिख लेते हैं चूस दी कंट्री अब हम इसका अड़ेल चेक करते हैं यह देखें चूस दा कंट्री हम इसमें अग अग मल्टिपल वैल्यूस को जब हमने कुई multiple values को स्टेक्ट करना हो रैडियो बटन भूस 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 करते हैं जब हमने मल्टीपल वैलियो को स्टेक्ट करना हो और यह हमारे नोकिशन का बटन यह हमारा को सब्मिट फाइल का बटन और धार्षट का बटन. सो कंखा इध में घंग करते हूं आग अग को आज की लेक्शेर के तमर्ट आयए होगी और अब आज हमारा यह फॉर्म का लेक्शर कंप्येट हो गया है तो इन्शाला मिलते हैं next video में टेबल्स जिसमें हम स्टार्ट करेंगे और इंशाला उसे हम उसी एक वीडियो में कवर अप करेंगे ओके थैंक्यू अलाहाफिर